नमस्कार दोस्तों स्वागत है। आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल एस्ट्रो सच पर आप कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। रविवार की रात चुपचाप फेंग दें। यहां पर एक लॉंग जीवन के हर कष्ट में जाए गए हैं जिनको अगर आप करते हैं तो न केवल आपकी किस्मत आपका साथ देना शुरू कर देती है। बलकि आपका कोई भी सपना हो, वो पूरा होता ही होता है। आपको आज हम उन लोगों के उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन उपयोग करके न केवल आप दोतिशी के पास जाते हैं, तांत्रिक के पास जाते हैं, पंडित के पास जाते हैं, और अपनी समस्या बताते हैं, तो वह आपको ऐसे से उपाय बताते हैं, जो बहुत ज्यादा खर्चीले होते हैं, और बहुत ज्यादा कठिन होते हैं, जिसमें आपका बहुत समय भी व्यर् कोई भी पूजा पाठ हो, उसमें लौन का प्रयोग अवश्य ही होता है। जहां पर हमारे लिए बहुत ज्यादा फाइदे मंद होती है। बल्कि लोगों का एक सरलसा उपाए करने के बाद आपके जीवन में आप खुद देखेंगे। कैसे आपको सुख सम्रिद्धिधन दौलत एश्वर्य की प्राप्ति होगी। दोस्तों, हिंदु धर्म में लौंग का इस्तेमाल आज से नहीं, बल्कि सदियों से चला हुआ आ रहा है। लौंग को न केवल स्वास्थे की दृष्टी से बहुत अच्छा माना गया है, बल्कि तंत्र शास्त्र की दृष्टी से भी बहुत ही ज्यादा उपयोगी माना गया है। है कहा जाता है कि लौंग का उपाए अगर माता लक्षमी जी के सामने किया जाए तो माता लक्षमी जी का तुरंत ही हमको आशीरवाद और वर्दान मिल जाता जाता। जैसा हमने आपको वीडियो की शुरुवात में ही बता चुके हैं कि माता लक्ष्मी जी की पूजा में अगर लोगों का उपयोग न किया जाए तो उनकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है। किसी बीमारी ने आपको जकड लिया था, बीमारी ठीक नहीं हो रही थी, आपके घर की बरकत रुख गई है, उन्नती रुख गई, आपके जीवन में धन नहीं आ रहा है, आप पैसों की तंगी की वजह से बहुत परेशान है, आप कैसी भी परेशानी में पड़े हो दोस्तों इस वीडियो को बिना भगाएं, लास्ट तक तक देख लीजिए, इस वीडियो को देखने के बाद आपको खुद पता चलेगा कि लौन का प्रयोग करके कैसे आप अपने जीवन की हर मनोकामना जैसे मान लीजिए, आप नौकरी चाहते थे तो आपकी नौकरी लग जाएग आपका बंद बड़ा व्यापार चल पड़ेगा, किसी संपत्ति को आप खरीदना चाहते थे, वह संपत्ति आपकी हो जाएगी, नारी से आपको मुक्ती मिल जाएगी और अपने जीवन में खुद देखेंगे कि लौन का प्रयोग करके आपको माता लक्ष्मी जी का वरदा बहुत ही आगे जाएं, कभी भी आपको किसी भी चीज की कमी न हो, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ, पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आ इन उपायों को किस मुहूर्थ पर करना है, इस चीज को आप लोग समझ लीजिएगा ताकि उपाये, अरे आप तो उसका लाभ आपको अवश्य ही मिले और दोस्तों एक बात का ध्यान ध्यान रखिएगा, हम जब भी उपाये करते हैं, लौन के हमें नियमों का पालन किये, बिना कोई भी उपाय करेंगे, आप तो उसका लाभ आपको नहीं मिलेगा, तो कौन सा उपाय किस दिन करना है, ये बात आप लोग ज़रा समझ लीजिएगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सबसे पहला उपाय है धन प्राप्ति का माह उपाय, अगर आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है, धन आ ही नहीं रहा है, और आप इस चीज को ले करके बड़ा ही परेशान है, आप चाहते हैं कि आपके जीवन धन भी आए, तो धन आए, बोड के भी और के भी, और उसने वृद्ध भी हो, तो आपको क्या करना होगा, एक बड़ा सरल सा उपाय, आपको हम बताने जा रहे हैं, यह उपाय आपको लगातार पांच रविवार करना है, पांच रविवार के बाद आपको माता लक्ष्मी का वरदान मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि यह आज का उपाय नहीं, बलकि रविवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन होता है, अब आपको रविवार की शाम को माता लक्ष्मी जी के सामने बैठना है, जो आपके घर में जहां पर माता लक्ष्मी जी की फोटो लगी है, मूर्ती लगी हुई है, वहां पर आपको बैठना है, सूर्यास्त के बाद नह अब आप लोगों को माता लक्ष्मी जी का बीज मंत्र बोलना है। वह इस प्रकार से है। पांच रविवार के बाद उस डिब्बे में लॉंच हो जाएंगे और इस डिब्बी को अपनी अलमारी में तिजोरी में रखे रहने दीजिएगा जहां से आप लोग पैसे का लेंदेन करते। पैसे की फिर आपको कमी नहीं होगी क्योंकि यह उपाए एक ऐसा उपाए है जिससे साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वध दान मिलेगा। तो दोस्त दूसरा उपाए जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह है घर की बरकत का माह उपाए। अगर आपके घर में रोज लड़ाई जगडा ग्रह कलेश हो रहा है आप देख रहे कि आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं तो आपको क्या करना चाहिए। एक उपाए जो हम आपको बता आने जा रही हैं ध्यान से सुनियेगा एक पीतल की कटोरी ले लीजिए पीतल का पात्र ले लीजिए अगर आपके पास ये दोनों नहीं हैं तो कोई मिट्टी का दिया ले लीजिए मिट्टी का कुछ भी ऐसा ले लीजिए जिस पर आप पूरे घर में दिखाना है। अभी जो राक बच जाएगी इन तीनों चीज की इस राक को किसी डिब्बे में भर लीजिए। और आप लोग एक हफता मतलब लगातार साथ दिन सुबह नहाने धोने के बाद पूरे घर की जाडू लगा। ये इस दिन वे से थोड़ी सी राक न रही थी जिसके वजह से घर का माहौल खराब हो रहा था। आपके घर की दोस्तों का गैर की उननती हो गई। उननती भी होगी और इस राक की वजह से आपके घर पर पैसा भी आना शुरू हो जाएगा। आप खुद इस उपाय को करके देखिए आपको खुद इसका प्रभ अगर आपका व्यापार पहले चल रहा था फिर बार आपका ठप पड़ गया और आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल जाए तो यह मांग उपाय कीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं देखिए मंगलवार का दिन हनुमान जी महराज का दिन होता है आपको किसी भी लाल कपड़े में लेना है 11 लौंग और 5 गोमती चक्र बहुत ध्यान से सुनियेगा दो ग्यारह लॉन दौर पांच गोमती चक्र पांच गोमती चक्र किसी भी आपको पूजा घर पर मिल जाएगा इसको लाल कपडे में पोटली बना लीजिए, पोटली बनाते वक्त मौली धागे का इस्तेमाल कीजिएगा हनुमा जी के मंदिर आपको सुभह से शाम किसी भी समय जाना है, जाने के बाद हनुमान जी के सामने आपको चमेली के तेल का दीपक जलाना है, और इसी पुत्री को हनुमान जी के दाएं चरण से छुआ करके आपको अपने व्यापार स्थान के धन स्थान पर रख देना है, जहां से वो दोस्त खत्म हो जाएंगे, ये उपाय करने के बाद आपका व्यापार वापस से दौर पड़ेगा, चल पड़ेगा, अब जो आपको उपाय बताने जा रहे हैं दोस्तों, वो है, शुक्र ग्रह को मजबूत बनाने का महान उपाय, दोस्तों जिस व्यक्ति का शुक्र ग्र हुआ है, तो शुक्र ग्रह को मजबूत बनाने की आप क्या कर सकते हैं, शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी जी का दिन होता है, और शुक्र ग्रह का जो नियंतरन होता है, वहां माता लक्ष्मी जी के हाथ में होता है, आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से आपका शुक्र ग्रह मजबूत हो जाएं तो आपको क्या करना है देखिए शुक्रवार के दिन सूर्यास्त से पहले आप लोगों को नहाना है धोना है नहाने धोने के बाद किसी भी पीपल पेड़ पर चले जाए और पीपल पेड़ को एक लोटा जल अर्पित करने के उस तरफ एक तरफ आपको अपनी बाई तरफ एक लौंग बाहर देनी है सिर्फ इतना करना है कि अपनी बाई तरफ एक लौंग बढ़ा दीजिए और उस पीपल पेड़ की तीन परिक्रमा करके घर वापस आ जाईए ये प्रयोग आपको लगातार पांच शुक्रवार करन आपके जीवन में धन संबंधित सारी परेशानियां भी खत्म हो जाएंगी और धन चारों दिशाओं से खीचा चला आएगा तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही फिर मुलाकात होगी एक मैं और ताजा एपिसोड में तब तक के लिए नमस्कार